हेलो, नमस्कार, जय हिंद। आज के हम लोग इस वीडियो में बिहार पर case study करेंगे कि बिहार इतना पीछे कैसे रह गया, बिहार अन्य राज्यों से पिछड़ कैसे गया और बिहार में किस किस प्रकार की समस्याएँ होती हैं, क्या कारण है बिहार के पिछड़ पिछड़ने का और बिहार को आगे कैसे ले जाया जा सकता है, अब बिहार को बूस्ट कैसे किया जा सकता है, क्योंकि हम सबकी नैतिक ज़िम्मेदारी है कि बिहार को बूस्ट करके बिहार को एक डेवलप्ड स्टेट बनाएँ, बिहार को एक डेवलप्ड स्टेट बनाएँ, क्योंकि हम भले ही बिहार के वासी हों या ना हो, भले ही बिहारी हो या ना हो, हम सबकी एक नैतिक ज़िम्मेदारी होती है कि बिहार को आगे बढ़ाएँ और समाज की मुख्य धारा में, स्टेट्स की मुख्य धारा में लाने का प्रयास करें। तो हम लोग case study देखेंगे इस पर कि बिहार इतना पिछड़ कैसे गया, क्या क्या रीजन रहे बिहार के पिछड़ जाने के। डिटेल्स में देखेंगे, इसलिए वीडियो बने रहे, वीडियो को लाइक कर दें तथा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं है सब्सक्राइब कर लें, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो समय समय से आपको मिलती रहे। क्योंकि यही एक बात समझने में पूरी जवानी गुजर गई, यही एक बात समझने में पूरी जवानी गुजर गई कि मेरा सबके लिए अच्छा होना मेरे लिए अच्छा नहीं है। देखते हैं आगे इसके बारे में। देखिए, बिहार के बारे में स्टडी करेंगे। हमने बताया जैसे आपको कि बिहार के बारे में हम लोग स्टडी करेंगे कि बिहार इतना पीछे कैसे रहा, कैसे रह गया। ये वर्ल्ड मैप है, ये आपके सामने विश्व का मैप है। विश्व के मैप में अपना प्यारा सा इंडिया यहाँ पर है। ये विश्व के मैप में अपना प्यारा सा इंडिया है। इंडिया में यहाँ पर बिहार है। पहले इंडिया को जूम करते हैं तो इंडिया का ये मैप आपको दिख जाएगा। इंडिया को मैप देखें में जूम करेंगे तो इंडिया में यहाँ पर आपको बिहार दिखेगा। ये है बिहार, जो उत्तर प्रदेश का पड़ोसी राज्य भी है। आगे देखते हैं, बिहार को ही जूम करते हैं और बिहार को जूम करेंगे तो इस प्रकार का आपको बिहार देखेगा। इधर उत्तर प्रदेश पड़ेगा, इधर नेपाल पड़ेगा, इधर झारखंड पड़ेगा, इधर झारखंड जो बिहार से ही अलग हुआ है दो हजार सन 2000 में। इधर वेस्ट बंगाल पड़ेगा, पश्चिम बंगाल। तो ये बिहार है। अब बिहार को समझने की कोशिश करते हैं, आगे देखते हैं। देखिए, ज्योग्राफिकल डिसएडवांटेज भी है बिहार के पास। ज्योग्राफिकल डिसएडवांटेज का मतलब कि बिहार के पास न तो इंटरनेशनल कोई बाउंड्री है, न ही कोई समुद्री सीमा है। अगर समुद्री सीमा होता तो पोर्ट, पत्तन इत्यादि के कारण भी बिहार का बहुत विकास होता। लेकिन बिहार एक स्थल अवरुद्ध देश है, सॉरी स्थल अवरुद्ध राज्य है। बिहार एक स्थल, स्थल अवरुद्ध राज्य है। इसका मतलब कि बिहार चारों ओर से अन्य स्टेट से घिरा हुआ है। एक तरफ अंतर्राष्ट्रीय है भी नेपाल के साथ, तो है भी तो नेपाल के साथ है, एक तरह है भी तो नेपाल के साथ है। अब नेपाल के साथ होने का कितना बड़ा फायदा होगा, हम तो डूबे सनम तुमको भी ले डूबेंगे, यही नेपाल के साथ फायदा होगा। जियोग्राफिकल डिसएडवांटेज भी है बिहार के साथ, केवल बिहार की कमी नहीं है।
इसमें लैंड लॉक्ड कंट्री है बिहार, जैसे कि मैंने बताया आपको कि बिहार लैंड लॉक्ड कंट्री है, चारों ओर से अन्य राज्य बिहार को घेरे हुए हैं। ये बिहार है, इधर से यूपी, इधर से झारखंड, इधर से वेस्ट बंगाल, तो चार, चारों ओर से घेरे हुए हैं। इसके पास कोई समुद्री सीमा नहीं है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा है भी तो वो भी नेपाल के साथ है। नो ग्लोबल एक्सेस, और क्योंकि इसके पास अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं है इसलिए ग्लोबल एक्सेस नहीं हो पाता है। इंक्रीज इन ट्रांसपोर्टेशन कास्ट, अब ट्रांसपोर्टेशन कास्ट इस पर इंक्रीज कर जाती है क्योंकि बिहार में रोड्स की भी काफ़ी समस्या है। रोड्स अभी दिखाएंगे आपको फोटो में किस प्रकार के रोड्स हैं। सूखा व बाढ़, इसका ज्योग्राफिकल इंडिकेशन इस प्रकार का है कि एक साइड में सूखा पड़ जाता है तो एक साइड में बाढ़ पड़ बाढ़ आ जाती है, क्योंकि एक तो छोटा सा एरिया है, कंपेरेटिवली इतना छोटा भी नहीं है, लेकिन कंपेरेटिवली जितनी जन, जिस प्रकार की जनसंख्या यहाँ पर उस हिसाब से छोटा एरिया ही है। तो छोटा एरिया है, एक दोनों तरफ से पहाड़ी एरिया है, उधर नेपाल की ओर से, से भी पहाड़ है, इधर झारखंड की ओर से भी छोटा नागपुर का पठार, तो ये दोनों तरफ से पहाड़ी एरिया है। और सड़क समस्या जैसे मैंने आपको बताया, यहाँ पर देख सकते हैं, ये है बिहार। यहाँ पर देखेंगे तो इस साइड में ये नेपाल है, तो इस साइड में नेपाल का हिमालय जो स्थित है, तो हिमालय का प्रभाव इधर है, यानी कि इधर बिहार में कुछ क्षेत्रों तक पहाड़ी एरिया है। इधर आगे इधर झारखंड होगा तो झारखंड में छोटा नागपुर का पठार जो है, तो छोटा नागपुर पठार का पहाड़ी एरिया कुछ हद तक यहाँ भी है। अब यहाँ पर सभी नदियाँ बीच में आती हैं, जो गंगा नदी में आकर मिलती हैं। नदियों का घनत्व भी काफ़ी है, नदियाँ काफ़ी उत्तर प्रदेश में भी है, केवल बिहार में नहीं है, लेकिन उत्तर प्रदेश में अधिक नदियाँ तो उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल भी अधिक है, बिहार का क्षेत्रफल कम है कंपेरेटिवली। तो इसलिए बिहार में सभी नदियाँ, ये जितनी नदियाँ हैं घनत्व की दृष्टि से देखें तो अधिकांश नदियाँ बिहार में हैं। तो यहाँ पर वाटर जो है कि पानी, सभी नदियाँ पानी गंगा नदी में लाकर बहा देती हैं, तो ये घाटी हो गई है, ये घाटी गंगा नदी घाटी निचला क्षेत्र हो गया है। अब कभी थोड़ा बहुत भी पानी ओवर होता है तो इन क्षेत्रों में बाढ़ आ जाती है, इन क्षेत्रों में बाढ़ आ जाती है। ये क्षेत्र सूखे रहते हैं, ये क्षेत्र, हालांकि ये क्षेत्र तो सूखा नहीं रहता है क्योंकि मानसून का प्रभाव इधर जाता है, लेकिन अधिकांश ये क्षेत्र सूखा रहता है और इधर भी थोड़ा रहता है। तो इसलिए एक ही बार में कहीं बाढ़ भी आ जाती है, कहीं सूखा भी पड़ जाती है। कोसी जैसी कोसी जैसी नदियां भी जो अपने रास्ता बदलने के लिए कुख्यात है, जो रातों रात गांव बहा कर लेकर चली जाती है कोसी नदी, कोसी नदी। तो ये कोसी नदी भी यहीं पर बहती है, बिहार में ही। <clears throat> देखिए यहाँ पर प्राकृतिक रूप से इसको देखें तो इधर जो है कि इधर नेपाल में हिमालय होगा और हिमालय का ही इधर ऊंचा वाला क्षेत्र होगा, हिमालय का ही प्रभाव होगा जिससे इधर की ऊंचाई ज़्यादा होगी। यहाँ आगे झारखंड होगा जहाँ पर छोटा नागपुर का पठार मिलेगा और छोटा नागपुर पठार का ये आपको प्रभाव ये दिखेगा, यानी कि इधर पहाड़ी इधर पहाड़ी, दोनों तरफ से पहाड़ी।
अब इधर ऊंचाई का क्षेत्र होगा, इधर भी ऊंचाई का क्षेत्र है और मैं मुख्य इधर जो है ये गंगा नदी का जैसे मैंने दिखाया, गंगा नदी घाटी है। मुख्य जो भूमि है जहाँ पर कृषि उषि अच्छे से हो पाती है, तो मुख्य भूमि यही है जहाँ पर कृषि उषि अच्छे से हो पाती है। हालांकि इधर भी होती है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन अधिकांश रूप से अच्छी संभावना यहाँ बनती है, अच्छी संभावना यहाँ बनती है। इसलिए आपको अलग अलग कलर दिख रहा होगा यहाँ पर, इसलिए कृषि की संभावना भी उस स्तर तक नहीं बन पाती है जिस स्तर तक बनना चाहिए था। देखिए सड़क की बात देखें तो यहाँ पर देख सकते हैं ये सड़क है, ये भी सड़क है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। पता नहीं चल रहा है कि गड्ढे में सड़क बनाई गई है कि सड़क में गड्ढे हुए हैं, ये नहीं पता चल पा रहा है। यहाँ पे भी देख सकते हैं, ये देख रहे हैं, ये कोई साइकिल वाला इसमें जाएगा और फटाक से इसी में गिर जाएगा। यहाँ भी देख सकते हैं ये सड़क है, ये सड़क की स्थिति है। ऐसा नहीं है कि सड़क की स्थिति केवल बिहार में ही है, बहुत सारे स्टेट में है, बहुत सारे स्टेट्स में ऐसी स्थिति है, लेकिन कंपेरेटिवली कंपेयर करें अगर तो बिहार में बहुत ज़्यादा ये स्थितियाँ हैं। अन्य राज्यों में कम स्थिति है, लेकिन बिहार में बहुत ज़्यादा स्थितियाँ हैं। इससे ये होता है कि जब सड़क खराब होती है तो ट्रांसपोर्टेशन कास्ट बढ़ जाता है, ट्रांसपोर्ट का कास्ट बढ़ जाता है, और ट्रांसपोर्ट का कास्ट बढ़ जाता है तो चीज़ें महंगी होने लगती है, बाज़ार में अवेलेबल नहीं हो पाती समय समय से, चीज़ें महंगी हो जा, हो जाती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल अगर ए से स्थान ए से स्थान बी तक आपको जाना है और सड़क खराब है, सड़क खराब है तो क्या हो जाएगा, सड़क खराब हो जाएगा तो सड़क खराब होने से पेट्रोल का खर्चा भी बढ़ता है और टाइम भी ज़्यादा अधिक लगता है। मेहनत तो लगती है, मेहनत को छोड़ ही दीजिए गाड़ी चलाने में, लेकिन पेट्रोल का खर्चा भी बढ़ जाता है और टाइम की, पेट्रोल का खर्चा भी बढ़ जाता है और टाइम का खर्चा भी बढ़ जाता है, टाइम भी बढ़ जाता है। अब इसी चीज़ को ए ग्रेड का रोड बना दिया जाए ए से बी तक और उसी चीज़ को ए ग्रेड से बढ़ा दिया जाए तो पेट्रोल का खर्चा कम हो जाएगा, और जितना पेट्रोल का खर्चा कम हो जाएगा उतना इस टैक्स में जा सकता है, इसके टैक्स में, इस रोड बनाने के लिए टैक्स चल चला जा सकता है। और तो टैक्स तो पेट्रोल का खर्चा तो जितना बचा पेट्रोल उतना टैक्स में चला गया, लेकिन टाइम तो आपका बच गया ना। तो सुविधा ये होती है, इसलिए अच्छी रोड होने में सुविधा होती है। विकास विकसित जो राज्य हैं वो उनके पास सड़कें अच्छी है और इसलिए नहीं अच्छी है कि वो विकसित है, बल्कि इसीलिए वो विकसित है क्योंकि वहाँ सड़कें अच्छी है। तो कोई भी राज्य तभी विकसित होता है जैसे वहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन की सुविधा अच्छी अवेलेबल होती है। आगे देखते हैं इसके बारे में। ये सड़क आप देख सकते हैं, ये सड़क देख सकते हैं, यहाँ पर यहाँ पर ये देख सकते हैं, पता नहीं चल रहा है कि ये सड़क है भी कि नहीं है। यहाँ भी सड़क की स्थिति देख सकते हैं।
यहाँ ये देखिए, ये गली आ रहा है, एक गली है, दोनों तरफ से दीवार है और दोनों दीवार तरफ दीवार से उपला या पता नहीं क्या बोलते हैं, उपला शायद बोलते हैं, तो उपला दोनों तरफ से लगा हुआ है, दीवार पर उपला लगा हुआ है, उपला दोनों तरफ से लगा हुआ। अब हम मानते हैं यहाँ पर कोई रोक टोक नहीं है, लेकिन उपला यहाँ लगा हुआ था, इसमें से कौन जाएगा? पहली बात तो दुर्गंध आएगी, पहली बात। और दूसरी बात, अगर इसमें टच हुआ तो, दीवार में टच हुआ कोई, साइड लेते समय एक उधर से आ रहा है एक इधर से आ रहा है, साइड लेते समय अगर दीवार में टच हुआ तो क्या होगा? तो यहाँ पर कौन जाएगा? इस प्रकार की समस्या होते हैं। यहाँ पर रोड देख सकते हैं आप, यहाँ पर रोड, ये रोड है, ये रोड है और रोड पर ये उपला उपला लगा हुआ है रोड पर ही, तो रोड को कवर करके रोड पर ही उपला लगा दिए जाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ये रोड बन रहा है, ये रोड बन रहा है, सीमेंटेड हो रहा है, सीमेंटेड। और ये चचा जी हैं जो दद्दा जी हैं, वो फरुआ लेकर के और <laughs> दद्दा जी हैं जो फरुआ लेकर के, फरुआ से वो सीमेंट जो मिक्सिंग है, जो सीमेंट मिक्स मसाला बना हुआ है, मिक्स बना हुआ है सीमेंट रोड बनाने के लिए, उस सीमेंट को उठा के अपने घर ले जा रहे हैं। <laughs> आप वीडियो में देख सकते हैं, ऐसा सही बात है, मैं ऐसे केवल ऐसे नहीं लगा दिया हूँ, वीडियो में आप देख सकते हैं। आगे देखें, नो मेजर इंडस्ट्री, यहाँ पर बिहार में कोई बड़ी इंडस्ट्री नहीं है, कोई बड़ा कारखाना नहीं है, कोई बड़ी फैक्ट्री नहीं है, इसलिए यहाँ के लोगों को जीविका चलाने के लिए भी बिहार से बाहर जाना पड़ता है। और बिहार से बाहर जाएंगे तो बिहार से जहाँ बाहर जाएंगे तो वहाँ खाना, रहना इत्यादि समस्याएं होती है। तो इसलिए अगर कमाते भी हैं तो बचता नहीं है, और बचता नहीं है तो पीसीआई जो है काफ़ी कम होती है। पीसीआई मतलब पर कैपिटा इनकम, आगे दिखाएंगे पीसीआई ग्राफ आपको दिखाएंगे कितना होती है। वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, वेस्ट बंगाल, ये मतलब जो पड़ोसी राज्य हैं, उत्तर प्रदेश, झारखंड, वेस्ट बंगाल इत्यादि पड़ोसी, जरूरी नहीं पड़ोसी या कोई भी राज्य से माल तो भर के आता है ट्रक में, लेकिन बिहार से जब ट्रक वापस जाता है तो ट्रक खाली हो जाता है, क्योंकि बिहार से ले जाने के लिए कुछ नहीं है। बिहार एक्सपोर्ट करने के लिए उतना करने के लिए उतना प्रभावशाली नहीं है। बिहार इंपोर्ट केवल करता है, एक्सपोर्ट बहुत कम से कम करता है। पहले झारखंड था तो करता भी था, अब झारखंड अलग हो गया, इसके बारे में बताएंगे।
पहले शुगर मिल और फर्टिलाइजर्स, शुगर मिल और फर्टिलाइजर्स खाद बनाने वाली मिल्स और चीनी उनी इत्यादि बनाने वाली मिल्स यहाँ हुआ करती थी, लेकिन वो भी धीरे धीरे लास्ट में चलने लगी और वो धीरे धीरे जब लास्ट में लास्ट में चलने लगी तो अधिकांश मिलें बंद भी हो गई। लास्ट में चलने लगी, लास्ट में चलने का रीज़न ये है कि वहीं मैंने रीज़न दिखाया, सबसे बड़ा रीज़न तो ट्रांसपोर्टेशन ही होता है ना, क्योंकि अधिकांश उसमें चीज़ें शामिल होती है ट्रांसपोर्टेशन के। जब ट्रांसपोर्टेशन अच्छी नहीं होगी तो कुछ नहीं हो सकता है। तो ट्रांसपोर्टेशन लास्ट की वजह से अधिकांश बंद, यहाँ के लोगों को रोजी रोटी के लिए भी बाहर जाना पड़ता है। जब यहाँ मुख्य रूप से बहुत बड़ी कोई इंडस्ट्री नहीं है, कोई फैक्ट्री नहीं है, तो बाहर ही जाना पड़ेगा और बाहर जाने में बचत कम होती है। खेती के लिए पर्याप्त ज़मीन नहीं है, खेती के लिए पर्याप्त ज़मीन नहीं है, सर्वाधिक घन, इसलिए सर्वाधिक घनत्व है। पर्याप्त ज़मीन क्यों नहीं है? पर्याप्त ज़मीन इसलिए नहीं है कि ये यहाँ पर जनसंख्या बहुत अधिक है, क्षेत्रफल कम है, अपेक्षाकृत क्षेत्रफल बिहार का कम है, जनसंख्या अधिक है, इसलिए घनत्व ज़्यादा हो जाता है। इसलिए इतने लोगों के लिए ये पर्याप्त नहीं है खेती करने के लिए उतनी ज़मीनें, तो इसलिए खेती करने के लिए पर्याप्त ज़मीनें नहीं। यहाँ पर ये देख सकते हैं इस प्रकार की ये इंडस्ट्री है, शुगर मिल की इंडस्ट्री है, शुगर मिल है, ये फर्टिलाइजर्स मिल है जहाँ खाद बनाया जा रहा है। तो इस प्रकार की मिलें हुआ करती थी, अब कंपेरेटिवली कम हो गई है क्योंकि घाटे में चलने लगी थी। यहाँ पर इस प्रकार के देख सकते हैं खेती करने के लिए आज भी परंपरागत साधनों का प्रयोग किया जाता है। बिहार में खेती करने के लिए आज भी परंपरागत साधनों का प्रयोग है, जैसे पंजाब और हरियाणा में जितना टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है खेती में भी, वहाँ इन क्षेत्रों में नहीं होता है। आज भी परंपरागत तरीके से बैल और बैल से खेती होती है, बैल अथवा अधिक से अधिक ट्रैक्टर चल चल सकता है। यहाँ पर देख सकते हैं लोग बाहर जा रहे हैं, पलायन कर रहे हैं अपनी जीविका कमाने के लिए, खाने के लिए, अपने जीविकोपार्जन के लिए ये बाहर जा रहे हैं। देखिए सिस्टम भी एक बहुत बड़ा मायने रखता है। अब सिस्टम जिस प्रकार की आप सोच होगी उस प्रकार की सिस्टम ऑटोमेटिक क्रिएट हो जाती है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो रोड पर, रोड चलते हुए रोड पर निकलने लगते हैं, रुके रुके ट्रक आ रहा है, हाँ हाँ रुक रुक हम रोड क्रॉस कर रहे हैं, रुक जा रुक जा। <laughs> ट्रक को ट्रक को रोक करके वो रोड क्रॉस करते हैं, क्योंकि उन्हें ऐसा एक मिनट का इंतजार करने में उन्हें अपनी बेइज्जती फील होती है। हालांकि हो है नहीं ऐसा, लेकिन उन्हें होती है, इसलिए इंतजार नहीं कर सकते, ट्रक को भी रुकवा देते हैं, बस को रुकवा देते हैं, रुक रुक हम रोड क्रॉस कर रहे हैं। तो इस प्रकार की देखिए यहाँ पर ये रोड है, ये रोड है, आगे ट्रक है, ये ट्रक खड़ा है या ऑटो खड़ा हुआ है, ट्रक और ऑटो खड़ा हुआ है, इंतजार कर रहे हैं कि ये लोग यहाँ से हटे तो हम आगे बढ़े। <laughs> ये रोड की समस्या है, रोड पर इंतजार कर रहे हैं ट्रक वाले और वाहन वाले इंतजार कर रहे हैं कि ये लोग हटे तो हम यहाँ से आगे बढ़े। और ये लोग पता नहीं क्या बीन रहे हैं, मछली पकड़ रहे हैं कि क्या पकड़ रहे हैं, मुझे तो समझ नहीं आ रहा है। अगर आपको समझ में आ रहा है कि क्या पकड़ रहे हैं तो कमेंट में जवाब देंगे आप।
नेक्स्ट एक महत्वपूर्ण कारक है झारखंड का बंटवारा। पहले झारखंड जब बिहार के साथ था तो बहुत सारे खनिज मिनरल्स हुआ करते थे झारखंड बिहार के पास, जो झारखंड वाले एरिया में। लेकिन अब जब झारखंड 2000 में बिहार से अलग हो गया तो सारा खनिज झारखंड के पास चला गया। जमशेदपुर, टाटा नगर, बोकारो, टाटा नगर, जमशेदपुर सब हाथ से निकल गए, सब जो है कि झारखंड के पास चले गए। तो बिहार में खनिज की भी कमी हो गई। तो वो भी जो राजस्व आता था, खनिज से पहले आता था इनके पास राजस्व बहुत ज़्यादा, तो खनिज वाला राजस्व भी हाथ से निकल गया। अब तो कुछ खनिज भी नहीं रहा बिहार में, सब खनिज कहाँ चला गया? झारखंड में चला गया। देखिए ये बिहार है, बिहार का मैप है और ये झारखंड का मैप है, और दोनों पहले एक ही में हुआ करता था। 2000 से पहले दोनों एक ही हुआ था, दोनों बिहार हुआ करता था, पूरा का पूरा बिहार हुआ करता था। तो इधर जो है कि इधर की जो इंडस्ट्रियल एरिया है, इंडस्ट्रीज जो हैं, जो खनिज है, वहाँ इस इसमें सब बिहार में आते थे। तो उस समय कुछ प्रॉस्पेरिटी थी, लेकिन अब फिलहाल क्या हो गया, 2000 के बाद झारखंड अलग हुआ तो सब जो है कि ये बोकारो साकारो सब जमशेदपुर टाटानगर ये सब जो है कि झारखंड में चले गए, बिहार ऐसे ही खाली हाथ हो गया। देखिए फ्रेट इक्वलाइजेशन पॉलिसी, ये क्या होता है? फ्रेट इक्वलाइजेशन पॉलिसी 1950 के दशक से लेकर 1990 तक के दशक तक, यानी कि झारखंड जब तक एक साथ था बिहार के साथ तब तक तक इसमें क्या होता था, कच्चा माल को सभी स्टेट अपने यहाँ लाने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट सब्सिडी देती थी। कच्चा माल कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट सब्सिडी देती थी कि अपने यहाँ से जो है कच्चा माल अपने यहाँ लाकर और इंडस्ट्रियलाइज करना चाहें तो आप कर सकते हैं। हर स्टेट को सब्सिडी दी जाती थी, इंडस्ट्रियलाइज कर सकते हैं और इसके लिए आपको सब्सिडी भी दी जाएगी, स्टेट को सब्सिडी भी दी जाती थी। उस समय सभी राज्य <clears throat> सब्सिडी के साथ अपना इंडस्ट्री बढ़ाने में अपना योगदान देते रहे, अपना इंडस्ट्री बढ़ाते रहे। लेकिन बिहार उस समय क्या करता था, बिहार जो है कि शॉर्ट टर्म के बाद चक्कर में पड़ गया, लॉन्ग टर्म के चक्कर में नहीं पड़ा बिहार। बिहार शॉर्ट टर्म के चक्कर में पड़ गया। और शॉर्ट टर्म का मतलब कि जो है उसके पास जो खनिज है, कच्चा माल जो है, उसी को बेचकर तुरंत पैसे के चक्कर में पड़ गया। बाकी स्टेट क्या चक्कर में पड़े, अधिकांश स्टेट चक्कर में पड़े कि लॉन्ग टर्म के चक्कर में पड़े कि कच्चा माल उनके यहाँ आ जाए, इंडस्ट्री वहाँ उनके यहाँ लग जाए, ताकि लॉन्ग टर्म में उनका विकास हो। बिहार शॉर्ट टर्म के चक्कर में पड़ा और शॉर्ट टर्म में कच्चा माल बेचने लगा और कच्चा माल बेचकर उसके बाद कच्चा माल होने की वजह से वहाँ कुछ इंडस्ट्री तो लगी, लेकिन जो भी इंडस्ट्री लगी तो झारखंड वाले एरिया में लगी, और जब झारखंड अलग हुआ तो बिहार ऐसे ही अलग खाली हाथ हो गया। देख सकते हैं ये ट्रक जा रहे हैं, ये ट्रक कच्चा माल जो है कि लेकर जा रहे हैं बिहार से। उस समय चाहिए क्या था, उस समय चाहिए था कि वहीं पर इंडस्ट्रिया इंडस्ट्रियलाइज कर दिया जाए, बिहार को ही इंडस्ट्रियलाइज कर दिया जाए कि वहाँ पर जब कच्चा माल है तो इंडस्ट्री भी वहीं लगे, फैक्ट्रियाँ भी वहीं लगे, ताकि वहाँ के लोगों को, स्थानीय लोगों को नौकरी मिल सकती थी, स्थानीय लोगों को जॉब मिलता और स्थानीय लोगों को रोजगार मिलता, तो इससे बिहार की जीडीपी आगे बढ़ती, बिहार के इकोनॉमिक ग्रोथ होता।
लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। Frog in the ponds thinks it's ocean. देखिए, किसी चीज़ को आप ऐसे दिल पर नहीं लेना है। अगर किसी को बुरा लगे तो मैं इसके लिए पहले माफ़ी ले लेता हूँ। तो <clears throat> जो है कि ये इसका बात ये नहीं है, मैं सिर्फ case study देने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं किसी को हर्ट नहीं कर रहा हूँ, case study देने के लिए कोशिश कर रहा हूँ कि किस प्रकार से क्या हुआ और आगे क्या करना चाहिए उसके बारे में बताएंगे। और आपको जो समझ में आएगा आप भी कमेंट बारे में, कमेंट बॉक्स में लिखेंगे इसके बारे में कि अब बिहार को क्या करना चाहिए। देखिए, कुएं का मेढक, कुएं का मेढक क्या होता है, जब कुएं में रहता है तो उस पूरे कुएं को ही अपना दुनिया समझता है, समझता है कि सर ये पूरी दुनिया सिर्फ कुएं तक ही है। तो यहाँ के लोग जो है कि सरकारी नौकरी को, सरकारी नौकरी को ही सब कुछ समझते हैं, भगवान समझते हैं। एक व्यवसायी लाखों रुपए महीने, कई लाखों रुपए महीने कमा रहा हो, उसकी कोई समाज में कीमत नहीं होगी जितना उसकी कीमत हो सकती है जो एक तीस हज़ार चालीस हज़ार रुपये का की नौकरी करने वाला एक आदमी सरकारी नौकरी करता हो। तो सरकारी नौकरी भले ही तीस चालीस हज़ार रुपये का करता हो, उसकी काफ़ी कीमत है समाज में, उसको सम्मान प्राप्त है। हालांकि ये सिर्फ बिहार का नहीं है, उत्तर प्रदेश की भी समस्या है, और सिर्फ उत्तर प्रदेश की भी नहीं है, बहुत सारे राज्यों की, पूरे देश की समस्या है। लेकिन अधिकांश समस्या यूपी और बिहार की ही है। अधिकांश समस्या उत्तर प्रदेश और बिहार की भी है, पश्चिम पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार की। ऊपरी कमाई देखते हैं, सरकारी नौकरी में भी ऊपरी कमाई देखते हैं। जब आप नौकरी करेंगे तो आपके घर वाले, आपके समाज के लोग आपको जो जानते हैं, पहले पूछेंगे का रे भैया ऊपरी कमाई कोनो बा कि ना। अगर ऊपरी कमाई कहेंगे कि ना, तो कहेंगे कि नहीं ऊपरी कमाई नहीं है, तो कहेंगे, का नौकरी करत रे तूने, ऊपरी कमाई होके के चाहिए ना। तो ऊपरी कमाई जो है कि ऊपरी कमाई को ये लोग बहुत अच्छी चीज़ मानते हैं। ऊपरी कमाई का मतलब कि घूस वूस इत्यादि, घूस यानी <clears throat> तो ऊपरी कमाई को अच्छी मानते हैं, ऊपरी कमाई का महत्व है। अब ऊपरी कमाई अगर, मैं नहीं कहते कि सभी लोग अच्छी मानते हैं, बहुत सारे लोग अच्छी मानते हैं, लेकिन ऊपरी कमाई से होता क्या है, आपका माइंड डाइवर्ट हो जाता है। आप जो है कि ऊपरी कमाई के चक्कर में अगर जब पढ़ते हैं तो आपकी सोच उस प्रकार से डेवलप हो जाती है, क्योंकि हमारा मस्तिष्क, अगर बायोलॉजी आप पढ़े हैं तो जानते हैं, नहीं पढ़े हैं तो हमारी सीरीज पड़ी हुई है बायोलॉजी की, वहाँ जाकर सब कुछ पढ़ सकते हैं। पूरा एक चैप्टर एक ही वीडियो में खत्म किया गया वहाँ पर, तो वहाँ देख सकते हैं। होता होता क्या है, माइंड माइंड एक्शन उसी प्रकार से करता है जिस प्रकार से आप सोचते हैं। आप सोचते हैं वह सिग्नल माइंड के पास जाता है, पंप के द्वारा जाता है, वो भी बताया हमें कैसे जाता है। तो इस पंप के द्वारा सिग्नल वहां पर जाता है मस्तिष्क के पास, और मस्तिष्क पूरे शरीर से उसी प्रकार की एक्शन करवाने लगता है। अब आप ऊपरी कमाई के बारे में सोचेंगे तो आपसे एक्शन ही दो नंबर का करवाएगा, वो ऊपरी कमाई से ही करवाएगा। तो इसलिए डेवलपमेंट में बाधा होते हैं। व्यापार के संदर्भ में कहावत है कि चौबे जी छब्बे बन निकले और दुबे बनकर लौटे।
जब चौबे जी छब्बे बनने निकले और दोबे बनकर लौटे। अगर व्यापार करने आप जाएँगे तो दस लोग मिल जाएँगे आप तो आपकी टांग पीछे खींचने के लिए दस लोग खींच कर बैठ जाएँगे। दहेज प्रथा के लिए भी काफ़ी पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार जो है कि दहेज प्रथा के लिए काफ़ी नोटोरियस है। यहाँ पर दहेज प्रथा के केसेज भी काफ़ी संख्या में मिलते हैं, हालांकि यही नहीं मिलते हैं, अधिकांश जगह हर जगह मिलते हैं, लेकिन अधिकांश यहीं मिलते हैं। तो दहेज प्रथा, यहाँ पर डाउरी कैलकुलेटर भी मिल जाता है। डाउरी कैलकुलेटर आप एप्लीकेशन एक आता है, डाउरी कैलकुलेटर सॉफ्टवेयर आता है, वहाँ पर अपनी एज, उम्र इत्यादि लिखेंगे तो आपका डाउरी कैलकुलेट कर देगा, यानी कि आपको दहेज कितना मिलेगा। देखिए ये है ऊपरी कमाई, टेबल के नीचे से पैसा, टेबल के नीचे से पैसा जो है यही यही है ऊपरी कमाई। ये डाउरी कैलकुलेटर है, आप देख सकते हैं। ग्रूम्स एज, दूल्हे की एज कितनी है, ग्रूम्स कास्ट, दूल्हे की कास्ट कितनी है, क्योंकि डाउरी जो है, दहेज जो है कास्ट वास्ट इत्यादि पर भी डिपेंड करता है, नौकरी पर डिपेंड करता है, सब कुछ पर डिपेंड करता है। ग्रूम्स करंट प्रोफेशन, करता क्या है वो, मंथली कितना कमाता है इत्यादि सब कुछ जो है आप इसमें लिखेंगे। और जब यहाँ पर डाउरी कैलकुलेट डाउरी अमाउंट इस पर क्लिक करेंगे तो बता देगा कि आपको दहेज कितना मिलना चाहिए। हम ये नहीं कह रहे हैं ये जो है कि उसका ऑथेंटिक चीज़ है, बिहार का ऑथेंटिक चीज़ है, लेकिन समाज जैसा सोचता है, सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन इत्यादि वैसे ही तो बनते हैं ना, तो समाज की सोच के अनुसार ही तो ये विकसित हुआ है। अगर समाज की सोच ऐसे नहीं होती तो ये तुरंत फ्लॉप कर जाता ना, बचता कहाँ, तुरंत फ्लॉप कर जाता। देखिए कास्ट पॉलिटिक्स यहाँ भी बहुत है, कास्ट पॉलिटिक्स, हालांकि कास्ट पॉलिटिक्स से कुछ फायदा भी होता है, हर चीज़ के कुछ फायदे होते हैं, कुछ नुकसान होते हैं। जो अपर कास्ट वाले थे, अपर कास्ट वाले वो लोअर कास्ट को पहले दबा कर रखते थे। अब इन लोगों के पास समस्याएं होती थी कि अपर कास्ट वाले लोअर कास्ट को दबा कर रखते थे। अरे चला इधर आओ, कहाँ जा रहा है घूमने, चला पैर दबाओ, चल हमारे खेत में जो है कि लहसुन बोना है, चल तो लहसुन बो देता, प्याज बोना है, पैसा वैसा पैसा की चिंता मत कर, सौ रुपये ले लेना। उसको भले ही मजदूरी उसको तीन सौ हो, लेकिन वो देगा सौ रुपया। इसी को बोलते हैं बधुआ मजदूरी। वो अलग चीज़ है, उसके टॉपिक में नहीं जाएंगे, लेकिन हम इतना बताना चाहते हैं, हम ये बताना चाहते हैं कि अपर कास्ट वाले जब लोअर कास्ट वाले को परेशान करते थे पहले, तो उस लोअर कास्ट वालों के मन में ये दिमाग आया, ये उपज एक आई, इनके दिमाग की उपज आई कि अगर लोअर कास्ट वाले सब एक साथ मिलकर कास्ट पॉलिटिक्स को बढ़ावा देते हैं तो पॉलिटिक्स में जाकर अपना स्थान उच्च कर सकते हैं, हम अपना ये जो शोषण के शोषण के बाहर हम लोग निकल सकते हैं। इससे फ़ायदा भी हुआ है और सही भी है बात है, शोषण के बा, बाहर बहुत सारे निकले भी और निकले ही हैं, तो अपर कास्ट लोअर कास्ट वालों को इस, इस बात से फ़ायदा भी हुआ। तो इसलिए कास्ट पॉलिटिक्स का फ़ायदा तो होता है और कास्ट पॉलिटिक्स का फ़ायदा हुआ, लेकिन इससे नुकसान क्या हुआ, ये कास्ट पॉलिटिक्स जो है कि समाज में व्याप्त हो गई और समाज में व्याप्त हो गई। आज भी बिहार उत्तर प्रदेश के जो है में आज भी जो है पूर्वी उत्तर प्रदेश बिहार इत्यादि में कास्ट पॉलिटिक्स ही है। हालांकि कास्ट पॉलिटिक्स तो देश भर में चलता है, लेकिन अधिकांश यहाँ चलता है कास्ट पॉलिटिक्स।
अब इससे ये क्या होता है, अब ये होता है कि कास्ट पॉलिटिक्स, अरे हम यादव जी हैं ना, यादव जी हैं तो यादव, हम यादव हैं तो हम वोट उन्हीं को देंगे, यादव जी को ही। हम कुर्मी हैं तो कुर्मी जी को ही वोट देंगे, मतलब जो कुछ भी है, हम क्षत्रिय हैं तो क्षत्रिय जी को ही वोट देंगे, तो जो कुछ भी है अपने कास्ट में वोट देते हैं, भले ही उस लायक हो या ना हो। कास्ट पॉलिटिक्स से ये होता है कि कास्ट के चक्कर में जो महत्वपूर्ण विषय होते हैं, समाज की मुख्य धारा के जो महत्वपूर्ण विषय होते हैं वो दब जाते हैं। जैसे शिक्षा, शिक्षा ध्यान में नहीं आएगा, शिक्षा से क्या मतलब है, वो हमारे हमारे जो है कि कास्ट के हैं ना, तो हम वोट तो उन्हीं को देंगे, भले ही शिक्षा के क्षेत्र में कुछ किए हों या ना किए हों। स्वास्थ्य के शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार इत्यादि मुद्दे जो हैं कि जो अच्छे अच्छे मुद्दे होते हैं वो दब जाते हैं कास्ट पॉलिटिक्स के चक्कर में, और इसीलिए कास्ट पॉलिटिक्स की वजह से, कास्ट पॉलिटिक्स में के बीच में ये मुद्दे दब जाने की वजह से ही वहाँ पर विकास कम हो पाता है। आज भी इसीलिए बिहार विकास नहीं हो पा रहा है क्योंकि कास्ट पॉलिटिक्स अभी भी चल रही है। और अभी भी न केवल बिहार में बल्कि राष्ट्रीय स्तर पर भी देख रहे होंगे कि धार्मिक पॉलिटिक्स चल रही है एक। इसके धार्मिक पॉलिटिक्स के नीचे क्या होता है, सारे मुद्दे दब जाते हैं, उन मुद्दों को उठाने वाला कोई नहीं बचता है, क्योंकि इन इन चीज़ों के चक्कर में उन चीज़ों का कोई अहमियत नहीं रह जाती है, इसलिए समाज में बहुत नुकसान होता है इससे। तो ये यहाँ पर कास्ट पॉलिटिक्स बहुत ज़्यादा मात्रा में है। उन्नीस सौ इक्यानवे में लिबरलाइजेशन एलपीजी जब आया था उन्नीस सौ इक्यानवे में पीवी नरसिम्हा राव के और उस समय उनके वित्त मंत्री हुआ करते थे डॉक्टर मनमोहन सिंह। उन्होंने जब उन्नीस सौ इक्यानवे में एलपीजी लाया था तो उस समय क्या था, सभी देश, सभी राज्य जो है कि देश में जो भी राज्य थे सभी राज्य इंटरनेशनल फंडिंग के चक्कर में पड़ गए। इंटरनेशनल फंडिंग के, क्योंकि ग्लोबलाइजेशन हो गया ना, ग्लोबलाइजेशन का मतलब कि सारा पृथ्वी जो है कि अब एक हो जाएगा, एक गांव हो जाएगा, सारा जो है कि दुनिया, यानी कि ग्लोब से यानी कि विदेशी निवेश यहाँ आकर निवेश करेंगे, यहाँ इंडस्ट्री इंडस्ट्री इत्यादि कुछ जो कुछ भी लगाना होगा उसमें निवेश करना होगा, निवेश करेंगे। तो अधिकांश राज्य किसमें किस चक्कर में पड़ गए, इंटरनेशनल फंडिंग के चक्कर में पड़ गए कि विदेशी विदेशी ताकतें यहाँ पर आएँ और यहाँ पर निवेश करें और इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन हो यहाँ पर अपने अपने राज्य में। लेकिन उस समय बिहार क्या कर रहा था, बिहार जो है कास्ट पॉलिटिक्स कर रहा था, और आज भी बिहार में कास्ट पॉलिटिक्स होता है। हालांकि मैंने बताया सिर्फ बिहार में नहीं होता है, और भी जगह होते हैं। Government change forty to forty five पर टाइम्स, आज तक जो है कि 40 से 45 बार सरकारें चेंज हो चुकी है बिहार में। अब सोच लें इतने समय में 40-45 बार सरकारें चेंज होना क्या विकास कराएगा? वो नहीं करा पाएगा। लगभग 23 से 25 बार वहाँ के सीएम चेंज हो चुके हैं। मैं एक अंदाज बता रहा हूँ, कोई ये दोनों चीज़ें एक अंदाज है, करेक्ट नहीं हो सकती है, लेकिन अंदाज यही होगा। तो जो है कि लगभग 23 से 25 टाइम्स जो है कि वहाँ के सीएम चेंज हो चुके हैं, चीफ मिनिस्टर यानी कि मुख्यमंत्री चेंज हो चुके हैं। अब इतने दिनों में जब इतनी बार मुख्यमंत्री चेंज होगा तो एक मुख्यमंत्री को लगभग डेढ़ से दो वर्ष का कार्यकाल मिलता है। एवरेज कार्यकाल की बात करें तो लगभग डेढ़ से दो वर्ष एवरेज कार्यकाल, तब तक सरकार बदल जाती है, भले ही वही मुख्यमंत्री बने लेकिन सरकार बदल जाती है, उसके मिनिस्टर बदल जाते हैं, सब कुछ बदल जाते हैं। तो <clears throat> जब तक किसी योजना के प्रति वो संवेदनशील हो पाती है सरकार किसी योजना के प्रति, समाज के प्रति, समाज की डेवलपमेंट के प्रति संवेदनशील जब तक होती है सरकार, तब तक पता चलता है कि सरकार ही गिर जाती है, एक नई सरकार का गठन हो जाता है। और नई सरकार फिर तब तक जब तक इन सब चीज़ों के प्रति अपने मुद्दों से बाहर निकलकर जब संवेदनशील होती है समाज के प्रति, तब तक फिर सरकार गिर जाती है, कोई नई सरकार आ जाती है। तो इस प्रकार की गवर्नमेंट चेंज होना भी एक खतरनाक चीज़ होती है। यहाँ पर जाति व्यवस्था इतनी सुदृढ़ है कि अपनी जातियों को चिल्ला चिल्ला कर लोग बोलने में गर्व महसूस करते हैं। अपनी जातियों को चिल्ला चिल्ला कर बोलने में लोग गर्व महसूस करते हैं और वो अपने इस बात से गर्व करते हैं कि हम अहिर हैं, हम क्षत्रिय हैं, इस बात से गर्व महसूस करते हैं। वो ये नहीं सोचते कि इस पर समाज में दूसरे जो जाति के लोग हैं उन पर बुरा असर पड़ रहा है कि नहीं पड़ रहा है, इस बात की बिल्कुल भी चिंता परवाह नहीं करते हैं। आप देख सकते हैं, यहाँ देख सकते हैं इसका उदाहरण, जाट, अहिर, राजपुताना, ब्राह्मण। यहाँ पर देख रहे हैं गाड़ियों में लिख कर घूम रहे हैं ब्राह्मण, क्षत्रिय, जाट, यादव। देखिए ये जाट बलवान, जाट एकता जिंदाबाद। अब इसे, हालांकि इस पर ऐसा नहीं है कि इस पर जो है कि नियम कानून नहीं है, लेकिन नियम कानून जो है क्यों लगाएगी सरकार? सरकार को इससे बेनिफिट होता है ना, पॉलिटिक्स को इससे बेनिफिट होता है। हमने बताया कि जहां पर जातिवाद के मुद्दे उभरते हैं, जहां पर धर्मवाद के मुद्दे मुद्दे उभरते हैं, वहां पर बाकी सब मुद्दे दब जाते हैं, ऑटोमेटिक दब जाते हैं। तो जब जातिवाद पर आप जो है कि ब्राह्मण कह को अपने आप को इतराएंगे, अपने आप को अहिर कह करके, अपने आप को जाट कह करके खूब गर्व महसूस करेंगे, यानी कि जातिवाद पर आप घमंड करेंगे, गर्व करेंगे, तो वहां पर आप पॉलिटिक्स में एजुकेशन की बात कैसे करेंगे, आप स्वास्थ्य की बात कैसे करेंगे, आप डेवलपमेंट की बात कैसे करेंगे, कर ही नहीं पाएंगे। और जब ये <clears throat> आप जाति व्यवस्था पर सुदृढ़ हो जाएंगे, जाति व्यवस्था पर गर्व करने लग जाएंगे, तो बाकी सब डेवलपमेंट वाली चीज़ें जो है, स्वास्थ्य, स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार इत्यादि चीज़ें ऑटोमेटिक दब जाती है। और इसके लिए पॉलिटिक्स को फायदा हो जाता है, पॉलिटिशियन को फायदा हो जाता है, कुछ करना ही नहीं पड़ता है, ऑटोमेटिक चीज़ें दब गई, आप डिमांड ही नहीं करेंगे सरकार से। तो इसलिए पॉलिटिक्स को फायदा होता है, इसलिए इस इन चीज़ों से सरकार को फायदा होता है, लेकिन समाज को फायदा नहीं होता है, समाज को नुकसान होता है। देखिए यहाँ पर कितनी बार सरकारें चेंज होती है, अभी कुछ ही महीनों का मैं कुछ ही वर्षों का उदाहरण आपको दिखा रहा हूँ। ये भी आप फोटो देखे होंगे, मैं कुछ कहूँगा नहीं पॉलिटिक्स के चक्कर में, मैं कुछ नहीं बोलूँगा पॉलिटिक्स के मर कोई भी मैं कमेंट नहीं करूँगा पॉलिटिक्स पर। पॉलिटिक्स है, इनको इनके साथ देखे होंगे, ये फिर ये भी साथ में देखे होंगे, और फिर ये भी साथ में देखे होंगे, और फिर ये भी साथ में देख लिए। तो कितनी बार सरकारें चेंज होती है, किस किस प्रकार से सरकारें चेंज होती है और सरकार चेंज होने का प्रभाव क्या पड़ता है, मैंने आपको बता दिया। आगे चलते हैं इसके बारे में। देखिए population growth rate, population growth rate and literacy growth rate. Population growth rate growth rate यानी कि जनसंख्या वृद्धि, जनसंख्या काफी तेज गति से वृद्धि करते हैं। यहाँ पर जनसंख्या वृद्धि का ग्रोथ रेट जो है काफी तेज होता है, इसलिए लिटरेसी का ग्रोथ रेट कम हो जाता है। जैसे ही जनसंख्या वृद्धि काफी होती है तो लिटरेसी का ग्रोथ रेट ऑटोमेटिक कम हो जाता है, क्योंकि एजुकेशन देने में पैसे लगते हैं। आज के समाज में एजुकेट करने के लिए पैसे लगते हैं, खर्च होते हैं, बच्चे को शिक्षा देने के लिए खर्च होते हैं। और जब कई बच्चे होंगे तो उतना खर्च जब वहन नहीं कर पाएंगे तो वहीं का वहाँ कहाँ भेजेंगे, फिर फिर खिचड़ी वाला में भेजेंगे, चल बेटा जाके खिचड़ी भी खाएगा पढ़ाई भी करेगा। हमें नहीं करें खिचड़ी वाला खराब है, लेकिन इस स्थिति में खिचड़िया वाला उस योग्य नहीं है कि बच्चों को पढ़ाई दे पाए। वो सरकार की कमी चाहे कहें, चाहे जो, जो कुछ भी कहें, हालांकि सरकार की कमी ही कहेंगे। तो इसलिए लिटरेसी जो है ऑटोमेटिक कम हो जाती है जैसे पॉपुलेशन बढ़ता है। तो लिटरेसी, पॉपुलेशन और फर्टिलिटी, फर्टिलिटी जो है कि यानी कि जन्म दर यहाँ काफ़ी अधिक है, इसीलिए तो जनसंख्या घनत्व बढ़ रहा है यहाँ पर, दिन पर दिन जनसंख्या बढ़ घनत्व बढ़ रहा है क्योंकि यहाँ जन्म दर काफ़ी कम है, सॉरी काफ़ी अधिक है जन्म दर। एक माँ ज़्यादा बच्चों को जन्म देती है बिहार में, बिहार की माँ सर्वाधिक बच्चों को जन्म देती है, यानी कि सर्वाधिक जो है कि फर्टिलिटी जो है बिहार में ही है, बिहार में ज़्यादा बच्चे पैदा होते हैं, इसलिए जनसंख्या घनत्व जो है बिहार में बहुत ज़्यादा हो गया है। और घनत्व ज़्यादा जैसे ज़्यादा होगा तो बाकी चीज़ें कम हो जाएंगी, तो बाकी चीज़ों की कमी होने लगती है। आगे देखते हैं, देखिए ये है लिटरेसी रेट, यहाँ पर है फीमेल लिटरेसी रेट, ये मेल ये फीमेल, ये मेल की लिटरेसी है और ये फीमेल की लिटरेसी है, ये फीमेल की लिटरेसी है। ये इंडिया स्तर पर है जो 85 के आसपास, जो 80 से ऊपर है, मेल के लिए लिटरेसी रेट 80 से ऊपर है और फीमेल के लिए भी लगभग 70 के करीब है। अब मेल लिटरेसी रेट यहाँ पर देखें, देखिए इंडिया और बिहार देखें तो इंडिया, ये वाला इंडिया है, ये वाला इंडिया है और ये वाला बिहार है, बिहार के रेट है ये। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि बिहार की लिटरेसी जो है इंडिया से कम है, काफ़ी कम है। इंडिया का एवरेज लिया जा रहा है ना, सभी को मिलाकर एवरेज लिया जा रहा है और एवरेज से भी कम है। एवरेज के बराबर होता तो चलते चलो ठीक है एवरेज के बराबर, लेकिन एवरेज से भी कम है तो इनकी लिटरेसी काफ़ी कम है। यहाँ पर देखें, यहाँ बिहार और इंडिया फर्टिलिटी रेट है, यानी कितने बच्चे पैदा हो रहे हैं फर्टिलिटी रेट बिहार और इंडिया। इंडिया में इंडिया का फर्टिलिटी रेट इतना है, यानी कि एवरेज, इंडिया का मतलब एवरेज सभी राज्यों का, और बिहार की इतना है। दो और अंठानवे निन्यानवे की बात है। दो हज़ार पाँच छः में भी इंडिया का इंडिया का इतना है और बिहार का इतना हो गया है। दो हज़ार पंद्रह सोलह में भी इंडिया का ये है फर्टिलिटी रेट और बिहार का ये है, यानी कि जन्म बिहार में जन्म दर बहुत ज़्यादा है। इतना भारत में एवरेज जन्म हो रहा है उससे लगभग डेढ़ गुना बिहार में जन्म हो रहा है, यानी कि फर्टिलिटी रेट काफ़ी हाई जा रही है। जब फर्टिलिटी रेट काफ़ी हाई रेट जाए हाई जाएगी तो एजुकेशन का रेट गिरेगा, लिटरेसी रेट गिरेगी, एम्प्लॉयमेंट का रेट गिरेगा, रोजगार की समस्या होगी, तो ये सब समस्याएं बढ़ेगी। और जो है कास्ट पॉलिटिक्स के चक्कर में आप उन सब मुद्दों को उठा नहीं पाएंगे सरकार से। अगर उठा भी पाएंगे, गलती से उठा भी दिए, तब तक सरकार बदल जाएगी।
Population density of UP, Bihar and India. देखिए पॉपुलेशन डेंसिटी जनसंख्या घनत्व की बात करें तो यहाँ पर यूपी ये है, बिहार ये है और इंडिया ये है। ये इंडिया है, ये बिहार है और ये यूपी है। देखिए यूपी की, इंडिया की एवरेज ये है, इंडिया की एवरेज ये है और यूपी की इससे बहुत ज़्यादा है, इससे ज़्यादा यहाँ पर है। यानी कि पॉपुलेशन जनसंख्या घनत्व इंडिया की यूपी की ज़्यादा है। यानी कि यूपी की स्थिति भी ठीक तो नहीं है, लेकिन एक तरह से यूपी बड़ा है तो एक तरह से सुधारा जा, एक तो यूपी क्योंकि बड़ा क्षेत्रफल में है तो इसलिए चल जाता है, हालाँकि ठीक तो नहीं है ये भी। लेकिन बिहार की बिल्कुल ठीक नहीं है, बिहार की देख रहे हैं इतना ऊपर है डेंसिटी, बिहार की सबसे ज़्यादा है, पूरे देश भर में सबसे ज़्यादा बिहार की ही है। राज्यों को लेकर अगर केंद्र शासित प्रदेश को छोड़ा जाए तो राज्यों में सबसे ज़्यादा बिहार की ही है। एजुकेशन, एम्प्लॉयबिलिटी एंड अर्निंग, देखिए पॉपुलेशन जितना अधिक होगा तो एजुकेशन कम होगा। क्यों एजुकेशन कम होगा, इसको मैंने पीछे भी समझा चुका। एजुकेशन कम हो जाएगा और जब एजुकेशन कम हो जाएगा तो एम्प्लॉयबिलिटी यानी कि बेरोज, एम्प्लॉयबिलिटी यानी कि रोजगारी की दर भी कम हो जाएगी, यानी कि बेरोजगारी की दर बढ़ जाएगी। रोजगार कम मिलेगा यानी कि बेरोजगारी बढ़ जाएगी। और जब बेरोजगारी बढ़ेगी तो क्या आपको कमाई होगी? नहीं कमाई होगी, तो नहीं कमाई होगी तो अर्निंग भी कम हो जाएगी। तो पॉपुलेशन से क्या फर्क पड़ा? पॉपुलेशन बढ़ी क्योंकि वहाँ पर फर्टिलिटी रेट ज़्यादा है, हाई है, दिन पर दिन हाई हो रही है, तो पॉपुलेशन जो है कि बढ़ रही है, और जब पॉपुलेशन बढ़ रही है तो एजुकेशन ऑटोमेटिक कम हो रहा है। एजुकेशन जब कम हो रहा है या अगर जो हो भी रहा है एजुकेशन तो उस स्तर का नहीं हो पा रहा है, केवल नाम का एजुकेशन हो रहा है। उसके बाद इससे एम्प्लॉयबिलिटी यानी कि रोजगारी कम हो रही है, या उल-, इसका उल्टा कहें कि बेरोजगारी की दर बढ़ रही है। और जब बेरोजगारी की दर बढ़ रही है, रोजगार कम हो रहा है, तो अर्निंग नहीं होगी, यानी कि अर्निंग कम हो गई। <clears throat> पीसीआई या बिहार की बात करें तो लगभग पचपन हजार, लगभग पचपन हजार के पास पचपन हजार रुपये पर ईयर, यानी कि एक साल में पचपन हजार के आसपास, चौवन हजार समथिंग है इतना बिहार के लोग, बिहार में पीसीआई है, मतलब पर कैपिटा इनकम है। पीसीआई का मतलब per capita income. Per capita income का मतलब कि पर कैपिटा इनकम का मतलब होता है उस राज्य की कुल इनकम कितनी होगी और उस राज्य का कुल जनसंख्या कितनी हो जाएगी, तो उसको डिवाइड कर देंगे। यानी कि जितना उस राज्य में जितना भी पैसा होगा, अगर सबको, जितने लोग होंगे सबको अगर बांट दिया जाए तो एक साल में चौवन हजार रुपया मिलेगा। सीधी सी बात ये समझ लें। तो <clears throat> सब जो कि सबसे कम है, बहुत ज़्यादा कम है।
Comparison of growth of UP bihar और पंजाब के ग्रोथ अभी दिखाते हैं। सबसे अधिक यंग पॉपुलेशन बिहार में मानी जाती है, यानी कि सबसे अधिक युवा जो हैं बिहार में ही हैं। क्यों है? क्योंकि फर्टिलिटी रेट बहुत ज़्यादा है ना, बहुत ज़्यादा पैदा होते हैं, बहुत फर्टिलिटी रेट ज़्यादा है, तो फर्टिलिटी रेट ज़्यादा होने के कारण यहाँ पर सबसे अधिक यंग पॉपुलेशन है बिहार में। सबसे अधिक हार्ड वर्किंग पॉपुलेशन भी बिहार में ही है, सबसे अधिक हार्ड वर्किंग पॉपुलेशन बिहार में ही है, फिर भी बिहार इतना पीछे है, क्योंकि हार्ड वर्किंग पॉपुलेशन तो क्यों है? क्योंकि जब इनमें जब एम्प्लॉयमेंट की समस्या है, जब रोजगार की समस्या है, तो रोजगार के लिए, जीविका के लिए लोग बाहर जाते हैं और बाहर जाते हैं और क्योंकि शिक्षा भी नहीं हो पाई है उन्हें, तो शिक्षा नहीं हो पाएगी तो बाहर जो होगा जाकर लेबर का काम करना पड़ेगा और लेबर में हार्ड वर्क तो होगा ही, तो hard work, hard working population यहाँ के होते हैं। तो हार्ड वर्किंग पॉपुलेशन है, यंग पॉपुलेशन है, फिर भी डायरेक्शन इन्हें अच्छी नहीं मिल पाई है, जिसकी वजह से आज भी पिछड़े हुए हैं। पर कैपिटा इनकम का अगर हम चार्ट दिखाएं तो यहाँ पर देखते हैं चार्ट, ये इंडिया लेवल है, ये इंडिया है, ये लाल वाला इंडिया है और ये नीला वाला बिहार है। देखिए बिहार और इंडिया का यहाँ पर देख लें 2013-14 का पीसीआई है, ये पर कैपिटा इनकम पीसीआई दो, दो हज़ार तेरह चौदह में अगर इंडिया की पीसीआई पचहत्तर हज़ार थी, यानी कि इंडिया में एक लोग पचहत्तर हज़ार एक साल में कमा पा रहे थे, तो बिहार में केवल अट्ठाईस हज़ार भी कमा रहे थे, यानी कि बिहार के लोग एक साल में केवल अट्ठाईस हज़ार ही कमा पा रहे थे। ये पूरे इंडिया के ऑल स्टेट के मिलाकर एवरेज है और ये बिहार का है। तो आप देख सकते हैं कितना कम है, जबकि उन्नीस सौ पचास इक्यावन में लगभग सेम थी। इंडिया का पीसीआई जो है कि दो सौ पैंसठ था और बिहार का दो सौ चार, दो सौ चार रुपया था। इंडिया का दो सौ पैंसठ और बिहार का दो सौ चार था उन्नीस सौ पचास इक्यावन में। लेकिन आगे जैसे जैसे आगे बढ़ता गया इंडिया काफ़ी इतना पहुंच गया और बिहार जो है कि केवल अट्ठाईस सौ पर, अट्ठाईस हज़ार पर दो हज़ार तेरह चौदह की ये डाटा है। आगे का डाटा मैंने दिखाया आपको। ग्रोथ की बात करें, ग्रोथ अगर बिहार और पंजाब के कैपिटल कंपेयर्ड कंपेयरिंग ग्रोथ की बात करें कि बिहार और पंजाब की, तो 1980 के दशक में बिहार काफ़ी आगे था, बिहार की ग्रोथ काफ़ी आगे थी पंजाब की तुलना में, यानी कि पंजाब बहुत पिछड़ा था बिहार की तुलना में। लेकिन 2016 में क्या हुआ, पंजाब ने पछाड़ा बिहार को और इतना पछाड़ दिया, इतना पछाड़ दिया पंजाब ने बिहार को कि बिहार जो है कि बिल्कुल सिमट कर रह गए उसके सामने। तो बिहार की ग्रोथ इतनी है और पंजाब की देख रहे हैं कितनी है। ये 2016 का डाटा है। अराउंड वन सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़, देखिए one seventy thousand, one seventy thousand.
देखिए, यानी कि एक लाख सत्तर हजार। इस समय की बात करें 2023 की, अभी 2024 चल रहा है, और 2023 की बात करें तो 2023 में एक साल में पूरे भारत का एवरेज इनकम कितना था? एक लाख सत्तर हजार। यानी कि भारत का एक व्यक्ति एक साल में एक लाख सत्तर हजार कमा पा रहा है, कमा पा रहा था 2023 में। जबकि बिहार की बात करें तो चौवन हजार एक सौ दस रुपया, चौवन हजार एक सौ दस, केवल चौवन हजार एक सौ दस, यानी कि इसका आधा भी नहीं है, इसका आधा नहीं है, आधा क्या, एक तिहाई भी नहीं है इसका। हैबिचुअल एंड सोशल एक्शन, इस पर समाज के पिछड़ेपन के कारण एक और होते हैं, मैंने बताया बायोलॉजी की दृष्टि से, डिटेल्स में नहीं बताया, लेकिन मैंने बताया कि जो है कि सोडियम पोटेशियम पंप के द्वारा मस्तिष्क में जिस प्रकार से संवेदनाएं पहुंचती है, उन्हीं संवेदनाओं के अनुसार मस्तिष्क हमारे शरीर से काम करवाना शुरू कर देता है। तो हम वैसा ही एक्शन करने लग जाते हैं जैसा हम सोचते हैं, और ऐसा एक्शन करते करते वही एक्शन हमारी आदत बन जाती है और वही हमारी हैबिचुअल एक्शन बन जाता है, तो वही आदत बन जाती है। इसलिए अगर हम अच्छा सोचेंगे तो कुछ दिनों बाद अच्छी आदतें बन जाएगी, लेकिन बुरा सोचेंगे तो बुरा आदत बन जाती है। दोनों में अंतर यह भी है कि बुरा आदत ऑटोमेटिक लग जाती है, बहुत कम समय में लग जाती है, जबकि अच्छी आदत लगाने के लिए बहुत काफ़ी समय लगाना पड़ता है। Social habitual and social action की बात करें तो ऐसे गाने सुनने की आदत समाज में बुरी संदेश देते हैं। ऐसा सं, ऐसा गाना सुनते हैं यहाँ पर पूर्वी उत्तर प्रदेश में और बिहार में, अधिकांशतः बिहार में, जो समाज में बुरा संदेश देते हैं, अच्छा संदेश नहीं देते हैं। इसलिए इनकी सोच विकसित नहीं हो पाती है। जब समाज ऐसा गाना सुनेगा, बोलते हैं ना कि साहित्य समाज का दर्पण होता है। आप खूब अच्छी तरह से सुने होंगे इस चीज़ को कि साहित्य समाज का दर्पण होता है। और गाना क्या है, एक प्रकार का विजुअल साहित्य तो है, तो विजुअल साहित्य है, तो विजुअल साहित्य जो है कि आप जैसा देखेंगे, जैसा सोचेंगे, जैसा पढ़ेंगे, वैसा ही तो आपका दिमाग एक्टिवेट होगा, और वैसा ही एक्टिवेट होगा तो वैसा ही एक्शन करेंगे, और वैसा ही एक्शन करेंगे तो वैसे ही आपकी हैबिचुअल एक्शन आदत लग जाएगी। आप देख सकते हैं कुछ यहाँ पर प्रारूप देख सकते हैं, नींबू खरबूजा भइल, <laughs> कमर करेला चौच, कूलर कुर्ती में लगा लो। आप देख सकते हैं, मुझे ये सब कहना अच्छा भी नहीं लगता है, लौंडिया लंदन से लाएंगे। <laughs> तो यहाँ पर देख सकते हैं, ये आप देख लीजिए, ये गाने का प्रारूप है, ये गाने का प्रारूप है। और ऐसा नहीं कि मैं वर्स्ट गाने छांट कर नहीं लाया हूँ, आप ना, ऐसा नहीं कि जो समाज में सबसे वर्स्ट है उसको उठा कर लाया हूँ, ये समाज का सबसे हाईलाइटेड है। आप किसी को देख सकते हैं तो सौ दो सौ मिलियन से कम किसी का व्यूज नहीं है, आप किसी को देख लेंगे तो। तो <clears throat> चार सौ, पाँच सौ किसी का मिलियन व्यूज़। तो इस प्रकार के गाने जो है कि इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये है कि समाज में इन गानों को सुना जा रहा है, समाज ने, समाज इन गानों को प्रमोट कर रहा है। और ये आज के आज के क्या है, साहित्य है, विजुअल साहित्य है, और साहित्य समाज का दर्पण होता है। साहित्य जैसा देखेंगे समाज वैसा ही डेवलप होगा। तो ऐसे गाने हम तो कहेंगे बंद कर दीजिए, इन गानों को प्रमोट ना करिए, सुनना बंद कर दीजिए, अच्छे गाना सुना करिए। वो अलग चीज़ है कि मनोरंजन के लिए कुछ चीज़ ज़रूरी होती है, लेकिन इतनी भी ज़रूरी नहीं होती है कि वहीं आदत बन जाए और वहीं समाज के लिए दर्पण बन जाए, इतनी ज़रूरी नहीं होती है। अब इस पर हम बिहार के बारे में कुछ समझाने का कारण बताएं, आपको जो उचित लगे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे कि आपके अनुसार क्या होना चाहिए, और हम अपना सुझाव अभी दे रहे हैं। देखिए हमारा सुझाव क्या है कि अपने होरिजन को बड़ा करें, अपनी सोच को बड़ा करें, समाज का दर्पण जो है उसको बदलने की कोशिश करें, क्योंकि समाज का दर्पण जब बदलेंगे, अपनी सोच को बदलेंगे, तो आपका माइंड वैसे एक्टिवेट कराएगा अपना शरीर से, और वो चीज़ें आदत बन जाएगी। जब आदत बन जाएगी तो धीरे धीरे करके सुधार होने लगेगा। अपने पॉसिबिलिटीज पर ध्यान दें, संभावनाएं आपके क्या क्या हैं। संभावनाएं आपके पास काफ़ी है। गैप वहीं भरा जा सकता है जहां पर गैप हो, जहां पर गैप होगा ही नहीं वहां पर भरेंगे कैसे? तो गैप वहीं पर भरा जा सकता है जहां पर गैप हो। तो यहाँ पर संभावनाएं हैं, गैप हैं, यानी कि डेवलपमेंट का गैप है तो यहाँ पर डेवलपमेंट किया जा सकता है। तो संभावनाएं हैं, लेकिन संभावनाएं एक्टिवेट तभी होंगी जब समाज को बदलेंगे, और समाज तभी बदलेगा जब साहित्य बदलेगा। तो साहित्य अपने बदलें, होरिजन को बड़ा करें। डेवलपमेंट सबसे अधिक वहीं हो सकता है जहाँ संभावना अधिक होती है, मैंने अभी बताया। बिहार को आगे लेकर जाना हम सबकी जिम्मेदारी है, ऐसा नहीं है कि हम हम सबकी जिम्मेदारी है, भले ही वह बिहार के नागरिक हो या ना हो, भले ही वह बिहारी हो या ना हो, लेकिन सबकी जिम्मेदारी है कि बिहार को आगे बढ़ाएं हम लोग। हालांकि बिहारी शब्द से बहुत सारे लोग, ये भी एक चीज़ है कि बिहारी शब्द से बहुत सारे लोग जो है कि बिहार को गाली की तरफ प्रयुक्त किया जाता है। कहीं बाहर जाएंगे, बिहारी शब्द को गाली की तरफ प्रयुक्त किया है, ससुरा ये बिहारी है, गाली की तरफ प्रयुक्त होता है। लेकिन आप भी उससे शर्मिंदगी होते हैं। आप अपने बिहारी शब्द से गर्व कीजिए, आप बिहारी शब्द से आप सब सबसे शर्मिंदा नहीं होइए, बिहारी शब्द से आप गर्व करें। अब गर्व करना शुरू कर देंगे तो आपको शर्मिंदगी होगी नहीं, और जब शर्मिंदगी होगी नहीं तो कहने वालों के मुंह पर ताला ऑटोमेटिक लगेगा। ऐसा नहीं, आज ऐसा कभी देखे होंगे कि अगर हरियाणा का कोई लोग है तो कहेंगे कि अरे हरियाणवी है, और उसे लज्जा महसूस होगी। ऐसा नहीं होता है ना, उसे वो तो गर्व करता है कि हरियाणवी है हम, खुद भी कहता है हम हरियाणवी हैं, हम पंजाबी हैं, हम उत्तर प्रदेश के हैं। तो इस प्रकार से आप भी जो है कि बिहारी शब्द से गर्व कीजिए, बिहारी शब्द को अपने संबोधन बिहारी को उससे गर्व महसूस कीजिए। तो ये हमारा सुझाव रहा, और जो है सबसे बड़ा सुझाव रहा साहित्य समाज का दर्पण वाला, उस पर ज़्यादा फोकस करें। और अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, तथा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो समय समय से आपको मिलते रहें। धन्यवाद।